बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं Astro Tak की खास प्रस्तुति शनि स्पेशल। इससे पहले आप मेरे शनि के बहुत सारे एपिसोड्स को बहुत प्यार दे चुके हैं और आज हम बहुत ही खास विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं। Shani Ki Ulti Chal किन राशियों का क्या करेगी हाल, किन राशियों को करेगी मालामाल, राशि अनुसार और उपाय के साथ जानेंगे इस पर। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपको ज़रूर कहूँगा Astro Tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और कमल नंदलाल तो ये कहता ही है कि शेयर तो बनता है, बहुत बड़े पुण्य का काम करता है आपका एक शेयर, तो शेयर ज़रूर कीजिए। और मेरी सेवाएं अगर आप लेना चाहते हैं तो सीधा आ जाइए www.astrotak.com पर, हमारी वेबसाइट पर, और सीधा वहाँ पर मेरे प्रोफाइल पर आइए और वहीं से मुझे कॉल मिला लीजिए। मैं आपके कॉल का इंतज़ार कर रहा हूँ। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं कि राशि अनुसार जानिए कैसे Shani Ki Ulti Chal किन राशियों को करेगी मालामाल। शनि जो है न्याय मूर्ति है, न्याय का देवता है। अपनी पे आ जाए तो रंक से राजा बना देता है और अपनी पे आ जाए तो राजा से रंक भी शनि ही बनाता है। शनि मंद पिपलाद है, धीरे धीरे चलता है। कछुए और खरगोश की कहानी तो सुनी है ना आपने। अंततः कछुआ जीतता, कारण जानता है, slow and steady wins the race. और शास्त्र भी क्या कहता है, धीरे चलिए संभल के चलिए। पेड़ देखा है जो आपने फलों से लदा हुआ होता है, वो हमेशा झुका रहता है। जब व्यक्ति चढ़ रहा होता है ऊपर पहाड़ी से तो झुक के चढ़ता है और उतरने वाला हमेशा खड़ा होकर उतरेगा। यह नियम है प्रकृति के। इसलिए शनि अब उल्टा चलने जा रहे हैं 141 दिन के लिए। आइए इस बारे में जानते हैं कि शनि जो है वो हमारे जीवन में, हम सभी के जीवन में क्या प्रभाव लाने जा रहे हैं। देखिए, न्याय के देवता जो शनिदेव हैं वो कर्मों का हिसाब रखते हैं, तो जो फल मिलेंगे वो भी कर्म अनुसार मिलेंगे। ऐसा नहीं कि सभी लोग करोड़पति बन जाएंगे, ऐसा नहीं कि सभी लोग चौपट हो जाएंगे, नहीं। ज्योतिष में शनि को पापी ग्रह भी कहते हैं। कारण क्या है? क्योंकि ये पाप का नाश करता है। शनि के अशुभ प्रभावों से व्यक्ति को कई तरीके के समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, क्योंकि ये और कुछ नहीं है, ये आप ही के कर्मों का फल है, ये हमारे ही कर्मों का फल है जिसका शनि हमें फल देते हैं।
शनिदेव जो है साल 2021 में 23 मई के दिन, रविवार के दिन दोपहर को 2:50 पर वक्री होने जा रहे हैं, यानी कि उल्टा घूमने जा रहे हैं। और 141 दिन के लिए शनि वक्री रहेंगे, उल्टा चलेंगे, लगभग लगभग 5 महीने का समय। और जैसे ही शनि की उल्टी चाल शुरू होगी, वैसे वैसे दुनिया पर और हम सभी पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा। लेकिन जिन राशियों पर sade sati चल रही है या अढ़ैया चल रहा है, उन पर अधिक प्रभाव पड़ेगा। जैसे मुझ पर अढ़ैया चल रहा है, शनि का 8वें में शनि है, मिथुन राशि है, मुझ पर प्रभाव पड़ेगा। तुला राशि पे पड़ेगा, धनु पे पड़ेगा, मकर पे पड़ेगा, कुंभ पे पड़ेगा। और ऐसा नहीं है कि कोई बच जाएगा, ना मैं ना कोई और। शनि न्याय करता है, सिर्फ इतना समझ लीजिए। शारीरिक कष्ट भी आएगा, ठीक है ना। तो इसका प्रभाव हमारे जीवन पर क्या पड़ेगा, किसको मालामाल करेगा, किसे निहाल करेगा और किसे कंगाल करेगा, इस एपिसोड में आपके लिए बहुत छोटे में यही। शुरुआत करते हैं राशि नंबर 1 मेष राशि वालों। त्वचा संबंधी रोगों से परेशानी हो सकती है। कड़ी मेहनत और संघर्ष से आपकी इनकम बढ़ेगी, खर्चे भी बढ़ेंगे, साथ में मुसीबतों का सामना भी करना पड़ सकता है। जीवन साथी से कलह की संभावना भी बनती है। नए व्यापार में हाथ डालने से बचें, यह सलाह है आपके लिए। क्या उपाय करें? किसी गरीब मजदूर को छाता दान कर दीजिए। आने वाले दिन देखिए बारिशों का मौसम है, छाता दान करेंगे धूप से भी बचाव होगा और बचाव जो होगा वो बारिश से भी होगा, सब कुछ अच्छा होगा इसके लिए। बात करेंगे राशि नंबर 2 वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों, धन को लेकर कुछ मिक्स्ड रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। पिता के साथ विवाद की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। अपनी भाषा पर, थोड़ा अपनी वाणी पर आपको संयम रखना होगा। गलत व्यवहार से बचना होगा। अचानक विदेश यात्रा भी संभव है और ये ज़रूरी नहीं है, ये ज़रूरी है कि आने वाले 2 से 3 महीने के अंदर ऐसा हो सकता है। और विशेष तौर से क्या करेंगे आप, अपने जो घर के बुज़ुर्ग हैं, माता पिता के साथ अलग जो लोग हैं, दादा है दादी है, उनका ज़रूर ध्यान रखें, उन पर थोड़ी सी प्रॉब्लम ज़रूर आ सकती है। और एक विशेष उपाय करें, किसी गरीब को काली चप्पल दान कर दीजिए। बात करते हैं राशि नंबर 3 मिथुन यानी कि जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों, कार्यक्षेत्र में कुछ विरोध आपको सहना पड़ सकता है। कामकाज में रुकावट आ सकती है, मुसीबत का सामना आपको करना पड़ सकता है, आर्थिक स्थिति बिगड़ सकती है। लेन देन में सावधान रहें आप, ये सलाह है मेरी तरफ से। जीवन साथी की सेहत पर थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, भाषा पर थोड़ा सा नियंत्रण रखना होगा। क्यों? 8वां शनि है, अढ़ैया चल रही है। मैं भी इसी राशि का हूँ और मैं क्या उपाय करूँगा और आप क्या उपाय करेंगे? शनिदेव पर लौंग चढ़ाएंगे।
बात करते हैं चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, देखिए सातवां शनि है, सीधा इम्पैक्ट राशि पे और लग्न पे है। नींद उड़ जाएगी, अनिद्रा के कारण मेंटल प्रेशर रहेगा, मेंटल टेंशन रहेगा। थोड़ा गाड़ी चलाते वक्त आपको सावधान रहना है। कारोबार में महत्वपूर्ण निर्णय आपको लेने पड़ेंगे। कानूनी विवाद के भी योग बनते हुए नजर आते हैं। और संतान की सेहत पर आपको ध्यान रखना होगा। जीवन साथी से मनमुटाव होता हुआ दिखाई देता है, संभव है, इस बात को थोड़ा सा समझिएगा। और विशेष तौर से क्या करें, देखिए एक चीज़ को समझें, पीपल के नीचे तेल का दीपक लगाएं, उससे क्या होगा, इससे शनि के जो दुष्प्रभाव जीवन साथी पर आ रहे हैं, आप पर आ रहे हैं, वो खत्म होंगे। कीजिए, निश्चित रूप से फायदा होगा। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। सिंह राशि वालों, पुराने रोगों के कारण कुछ मानसिक तनाव रह सकता है और स्पेशली ध्यान रखिएगा, बवासीर बहुत ज़्यादा परेशान करती है इस सेगमेंट में, फिस्चुला या फिर कोई भी बीमारी जो नाभि से नीचे आ रही है। शत्रु पक्ष से आपको परेशानी हो सकती है, मेहनत का आपको फल मिलेगा। जल्दबाजी में निवेश करने से बचें और विशेष रूप जो सिंगल्स बच्चे हैं वो विवाह प्रस्ताव पर सोच समझ कर निर्णय लें, थोड़ा रुक जाएं। प्रेम संबंध में कुछ कटुता भी आ सकती है, इसलिए थोड़ा ठहर जाएं, समय थोड़ा ठीक होने दें। और एक विशेष उपाय करें, किसी ज़रूरतमंद को लोहे का बर्तन दान कर दीजिए, स्पेशली कढ़ाई अगर आप कर सकते हैं, लोहे की, स्टील की या रेडीमेड कढ़ाई नहीं, लोहे की कढ़ाई। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी वर्गों की। कन्या राशि वालों, देखिए पांचवें भाव में जो है शनि महाराज है, तो इसलिए शिक्षा में आई हुई रुकावटें दूर होंगी। शनि स्थान वृद्धि करे तू और शनि दुष्ट दृष्टि करे तू, जहां दृष्टि डालेगा वहां खत्म कर देगा और जहां बैठेगा ना उस भाव को उज्जवल कर देगा। तो शिक्षा में आई हुई रुकावट दूर होगी, संतान सुख में वृद्धि होगी, आय में कुछ कमी आएगी। 11वें में दृष्टि है, परिजनों की सेहत पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा आपको। विचार विमर्श करके ही नए कारोबार में हाथ डालें, संभवतः ना डालें तो और ज़्यादा अच्छा है। और विशेष तौर से शनि की जो दृष्टि है तीसरी वो सातवें भाव में, इसलिए साझेदार से मतभेद की स्थिति बनती दिखती है। एक विशेष काम करें, नाभि पर सरसों का तेल लगाएं, विशेष लाभ होगा। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। तुला राशि वालों, सेहत संबंधित कुछ समस्याएं परेशान कर सकती हैं। अढ़ैया है तुला राशि वालों, चौथे में है शनि, दृष्टि पूरी छठी में है। काम का बोझ बहुत अत्यधिक बढ़ सकता है, पुराना रोग जो है वो कुछ परेशान आपको कर सकता है, इस बारे में ध्यान देना होगा आपको। शत्रु पक्ष कुछ परेशान करेगा, कार्यक्षेत्र में विवाद के योग हैं, धन के लिए प्रयास करना होगा, गलत निर्णय आप ले सकते हैं, लेने से बचें। एक विशेष उपाय करें, वो ये कि बरगद के पेड़ के नीचे सरसों का तेल का दीपक करें।
बात करते हैं आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, आलस्य का त्याग करें आप, आलस बहुत आएगा। भाई बहन से विवाद के योग बनते हैं। संचित धन में कुछ कमी आ सकती है। नया काम शुरू करने की संभावना बनती है। आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी। बुजुर्गों की सेहत पर आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। यात्रा में कष्ट के योग नजर आते हैं। एक विशेष काम करें, शनिदेव पर बादाम चढ़ाइए। बात करते हैं नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों, सेहत को लेकर थोड़ा सा चिंतित रहेंगे आप, तनाव महसूस कर सकते हैं। सोच समझकर नया काम शुरू करें, ये सलाह है आपके लिए। मेहनत का आपको फल मिलेगा। आर्थिक मामलों में कुछ परेशानी आ सकती है। ज़मीन जायदाद से लाभ के योग होते हुए दिखाई देते हैं। बुजुर्गों को सम्मान दें तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। और एक विशेष काम करें, कर्पूर से लौंग जलाकर धूप करें, बड़ा अच्छा रहेगा आपके लिए। बात करेंगे 10वीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की। मकर राशि वालों, जो आपने पैसा जमा किया है उसमें कुछ कमी आती दिखाई दे रही है। संचित धन में कमी आएगी। सोच समझकर ही निर्णय लें, ज़्यादा बेहतर रहेगा। पिता से आर्थिक सहयोग आपको हालांकि मिलेगा। मानसिक तनाव जो है वो भी कुछ कम होता हुआ दिखाई देता है। आत्मविश्वास आपको प्राप्त होगा पुनः। आय के नए मार्ग बनेंगे। लेकिन एक बात को समझ लीजिएगा, sade sati है, आर्थिक स्थिति में कुछ सुधार जरूर आ सकता है, लेकिन गलत अगर डिसीजन लेंगे औंधे मुंह गिरेंगे। एक उपाय कीजिए, वो ये कि नारियल सिर से वार कर जल प्रवाह कर दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। बात करेंगे 11वीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों, सेहत जो है वो कुछ कमज़ोर रह सकती है। मानसिक कष्ट की स्थिति भी बन सकती है। निवेश से आपको बचना होगा, ये मेरी सलाह है आपके लिए। सफलता के लिए बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, तभी जाके सफलता मिलेगी। जीवन साथी के साथ मतभेद के योग हैं। विदेश यात्रा को टाल दें। शनि 12वां है, परिजनों से विवाद भी संभव है। sade sati का समय है तो इसका विशेष ध्यान रखें। और एक छोटा सा उपाय करें, वो ये कि किसी मेहनत कश मजदूर को काले कपड़े में सिक्के बांधकर दान कर दीजिए। और सिक्के ऐसा नहीं कि एक दो सिक्के, थोड़ा अच्छा सिक्का अमाउंट थोड़ा ज़्यादा दे दीजिए ताकि उसके काम आए, वो विशेष लाभ होगा। बात करेंगे 12वीं राशि मीन यानी पाइसेस की। मीन राशि वालों, सेहत अच्छी रहेगी, आलस से दूर रहें, ये सलाह है आपके लिए। समाज में अच्छी पहचान होगी, नई पहचान मिलेगी आपको। कार्यक्षेत्र में नए अवसर भी आपको मिल सकते हैं। रुका हुआ जो पैसा है आपका वो आपको पुनः प्राप्त होने के योग है। वैवाहिक जीवन जो है वो आपका खुशहाल रह सकता है और विदेश से लाभ के योग भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक विशेष उपाय करें, सरसों के तेल में अपनी छाया देखकर दान कर दीजिए। तो मित्रों, ये था मेष से लेकर मीन राशि के कर्मों का लेखा जोखा, जिसके आधार पर शनिदेव उन्हें फल प्रदान करेंगे। हम सूर्य चंद्र ग्रहण के स्पेशल एपिसोड पर आपके लिए कुछ और स्पेशल लेके आ रहे हैं, खास इस बार देखिएगा उसे ज़रूर। और अब इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ कि आने वाला जो कल है, आने वाला भविष्य है, वो कुछ सुंदर हो, सफल हो। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय, जय शनिदेव।